हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो माई यूटूब चैनल प्यूर बेच रेसिपीज आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर का हलवा चोकी खाने में बहुत टेस्टी लगता है इसे बच्चे और बड़े दोनों ही बहुत पसंद करते हैं तो आएए देखते हैं इसके लिए हमें कौन-कौन चीज़ों की अवश्यक्ता है यहां हमने ये गाजर ले लिया है से कदुकस कर लिया है खोई को भी कदुकस कर लिया है और नारेल को भी कदुकस कर लिया है ये खोआ है और ये नारेल है ये चीनी ये तेल काजू, अख्रोट, छुआरा, शार्मकच, किश्मिश और बदाम यहाँ मैंने बदाम, काजू अख्रोट को मिक्सी में ग्राइन कर लिया है आपस मिक्स करके कडाई में तेल और खुवा डाल दिया है तेल हमारा कर्म हो चुका है अब हम इसमें गाजर मिक्स कर देते हैं अच्छे से अब गाजर मिक्स होने के बाद इसे आपस में हिला लीजिए अब गाजर हमारी आधी पक चुकी है अब हम इसमें नारियल जोकी कडुकस किया था उसको मिक्स कर देंगे यह हमने छुआरे का जो टुकडे पीसिस किये है उसे मिक्स कर दिया यह चार मगज, किश्मेश इसको भी मिक्स कर लीजिए काजर हमारा आधा पक चुका है अब हमने यह बदाम, काजू और अक्रोट का जो मिक्सर बनाया था उसे भी हम मिक्स कर लेते हैं अब आपस में सब को हलवे के बीच में मिला लीजिए अच्छे से ही लाके और इन्हें आपस में पका लीजिए अब हम इसमें चीनी डाल देते हैं ध्यान रहे चीनी जब आधी गाजर पक जाए उसके बाद ही डालें कि अद्वागाई यह शाथ डाल trails कमें मिक्स राल साल stop आपस में मिक्स कर लेते हैं यह तैयार हो चुका है बहुत ही अट्र्ण स्वाधिष्ट गया रहा है हमारा रा काजर का हल्वा अब हम इसे हलवे को थोड़ा सा प्रेस कर लेते हैं दबा देते हैं हलकी हलका सा अब हम इसे खोई से गार्निशिंग कर लेंगे इस तरह से सारा खोई उपर से गार्निश कर लिया है हमने इसमें बदाम, काजू, चार मगज थोड़े-थोड़े से उपर डाल दिये हैं कार्णिशिंग के लिए देखिए हमारा काजर का हलवा बहुत ही टेस्टी लग रहा है दिखने में और बहुत ही टेस्टी भी बना है तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेर करें और अगर आप मुझे कोई कमेंट किया सेजेशन देना चाहते हैं तो मेरी कमेंट बॉक्स पर दे सकते हैं तेक्स पर बोचिक दित्वाइब चाहते हैं